इस प्लाइजर में आपको खुशाद देगी यह मेरा एरोकेरिया का प्लांट है और यह मैं आपको खुशाद करके दिखा सकूं यह इस प्लांट की जो है सबसे पहले तो मैं बात करूंगी कि अगर यह जमीन में हो तो इसकी लुक बहुत शांदार आती है लेकिन मेरा चुंक फिर उसके बाद शैड आजाए तो फिर यह बहुत अच्छा चलता है इशाद में आपको दिखा सकूं इसके नीचे जो है यह लगाया हुआ है तुलसी का प्लांट और यह है जनाब अरोकेरिया का प्लांट जिसे हम लोग देशी जबान में प्रिस्मिस ट्री भी कहते हैं यह भी स्लो ग्रोइंग प्लांट है और बहुत आइस्ता इस्ता ग्रो करता है यह तो तकरीबन चार साल हो गए है छे छे फिट से भी ज्यादा उंचा है और इसकी जो अभी थोड़ी लुक खराब हुई है उसकी वज़ा वह हमारी कराची की गर्मी थी गर्मी से थोड़ा स в बीख मुझा घया गया इनसान जमुझा जाते हैं कर्मी से नाके प्लांट बी मुझा आ प्रह गए तो इसकी जो है कटिंग से इसको बिल्कल भी ग्रो नहीं किया जाता इसके जो है अच्छा इसको मैं सबशे पहले बताहूं पानी जो है इसका बहुत जरोरी है आप विऐ पौदा बहुत सूरत लुक दे गा अर गहर में एक मेहसरीन लुक देता है घर की झभ यह घर में हमारे लगे हमारे होते हैं चाल इक हमारे आइनाधर होते हैं हमारे प्लांट सी तो यह जो है कि इस सर्जी और गरमी कहते हैं कि दोनों लेकिन मैं आपको बताओं हमारा जो अलाके का मौसम है वो ऐसा है कि ना यहाँ जादा सर्जी पड़ती है और अजीव इत्वा आपके ना ज्यादा गर्मी पड़ती है तो इसलिए सर्जी गर्मी से हमने क्या बचाना है हमने शेडिड एरिया में जरूर रखा हुआ है शेडिड एरिया में रखने से क्या है कि यह मौसम की शिदत से बाची गया है लेकिन पानी की कमी जो है वो बहराल प्लांट को खराब करती है इसको भी थोड़ा सा गर्मी ने खराब किया है और फटिलाइजर जो है मैं बार-बार यहार वीडियो में कहते हूं कि साल में एक ज चल रहे होते हैं कि देखिए इस प्लांट को उम्मीद है कि छोटी सी वीडियो आपको अच्छी लगेगी एरोकेरिया प्लांट की इसे हम क्रिस्मिस ट्री कहते हैं नेक्स वीडियो तक के लिए मैं जी भी सेयद को इजाज़त दीजिए और अपना बहुत साल ख्याल रखि वीडियो एको वीडियो कि घुते हैं झाल मैं लगे ऑ।